कि अपनी लाइफ में अच्छे आप लोग कर रहे होंगे तो यहां पे आप सब्सक्राइब करने करने कोशिश करूंगा आप सब्सक्राइब कर आप सब्सक्राइब करने कि अपको क्या करना पड़ता है वह बेसे समयेंगे बिना किसी दिरीगी शुरू करते हैं जिसमें आपको जे में सकोर में आपको गॉबर्मेंट कॉलेजिस मिलते हैं अब देखो जो सा कौनस्लिंगार बेसे की सब कोई आपको अपको क्लिय को चाहें नहीं हो चाहें नहीं हो सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर सकते हैं अबस यह गोपको जो अब के बाद मिलता है यानि कि आपने जैए मेंस कट अपके कप से शुरू होगी तो फॉर्म फिलिंग यानि कि बात करते हैं तो आपका चालू होगा 16th सब्सक्राइब करते हैं कि अपनी कॉलेज ब्राज अच्छे से आपकी रैंक को कैसे करते हैं कि तरीके से ठीक है अभी आपको बेसिक चीज बता रहा हूँ अब देखो क्या होता है जैसे मालो आपने चॉइस फिल कर दी और फास्ट राउंड का सीट अलॉट्मेंट आपका रिजल्ट आया उसमें उसमें आपको पता चलेगा कि आपको सीट मिली या नहीं मिली राइट उस नहीं कि आप पाटिशिपेट करना चाहते हो कांसलिंग में प्रण के इतने राउंड होते है टोटल सेक्ट राउंड तक जोसा की कंसलिंग होती है और उसके लावाँ अपना दूसरे उप्शन हो था फ्लोट का मालो आपकी रहंक बहुत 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 जादा रहंक आई है तो आपको दबाना चाहिए जैसे में आप अपनी कॉलेज और ब्रांच दोनों चेंज कर सकते हूं अभी आएंगे चॉइस का मतलब क्या होता है कि सब्सक्राइब कर सकते हो जिसमें आपको डॉक्मेंट की पूरी पड़ेगी तो सारे डॉक्मेंट्स आपको स्कैन करके रखने होंगे और आपको आपको कांसिलिंग कैसे करना है आप मोबाइल के थूए लैप्टॉप के थूप कर सकते हो या आप सब्सक्राइब कर सकते हो आपके बात करते हैं तो जनरल के लिए आप यहां पर एक चीज़ का मैं बताता हूं यह फीस एक्सेप्टेंस फीस है यानि कि आपको सीट अलॉट होए उसके बाद आपको यह फीस पे करनी पड़ेगी और जनरल बात करें तो देखो अब आपकी जो उसा की जो रजिस्टेशन फीस यह वैसे नॉर्वल फीस रहती जादा नहीं रहती है अब जो भी होगी जैसी ब्रोशर आएगा तो आपको बता दों ऑफिशली बाकि इतना समझो कि जैसे आपको मालों सीट अलॉट होए आती है तो सीट अलॉट होने के बाद आपको ज करनी पड़ेगी ठीक है और एक बात ध्यान रखना जो सागी को फिजिकल वेरिफेकिशन के लिए जो को मिल चुका है आपको उस कॉलेज में जाना पड़ेगा सारे डॉक्मेंट आपको वेरिफाई करवाने पड़ेंगे और फिस आपको देनी पड़ेगी तो फितो फाइनली आपको एडमिशन कहला जाया रहा तो यह ता जो सागा से राउंड था उसके बाद करते हैं माल लो आपको कॉलेज नहीं मिला तो आपको फिर पार्टिपेट करना चाहिए ठीक है तो आपको आप पार्टिपेट करना चाहिए तो जिससे आपको एनाइटी ट्रेपल आटी जी फ्टी जो सीट पर जाती है जो सा कांसलिंग में इस ट्रिपल आइटी में जो पॉलेज बस ती है वह सीट आपको हो सकता है सीट राउंड के तुरू मिल सकती है तो इसकी जो डेट आएगी उस आपको क्या बूलते सीट राउं के तुरू आपको कोई गौश्ट को ने मिलता है तो आपको 37,000 आपको पे करना पड़ेगा और 17,000 आपको पे गाना पड़ेगा यहां पर एक चीज़ का जहान रखना है 37,000 किनको पे करना पड़ेगा जनरल एड़ एडबलेस और OBC वालों सकता है जहां से सुन आगर आप जनरल वाले बच्चे हो या तो अगर आप मेल केंडिडेट हो 75,000 अगर आपको रहे हैं तो आपको हो सकता है सीज़ के बाल ट्रेपल आटी एक लाइटी लास्ट का आपको एकदम मिल सकता है अगर आप जिक लिए आपको कॉलिज मिल सकता है इसके बात करते हैं सी की बात करें तो इसमें सीगे में दो लाख ना देड़ लाख की करीब अगर आपको मिल जाएगा सीशाव रांग अगर इसके आज पाद आपकी रहेंक तब तो पार्टिसिपेट कर लो कर लेना सीशाव रांग पर नहीं तो आप इसके बीगर सकते हो लेकिन अगर आपकी इसके आज़ पार आपकी रहेंक नहीं आती है तो आपकी रहेंक नहीं आती है तो आपके लिए सिंपल सा सजेशन दे रहा हूं आप चाहिए तो ड्रॉफ ले लो जई में इसके लिए उसको टार्गेट करो अच्छा स्कूर करो जिससे आपको अच्छा कवेंट कॉले मिल जा एक ऑप्शन है दूसर ऑप्शन है कि आप अच्छे प्राइविट कॉले या आप कर सकते हैं ब्रांचि आप क्या होता है कि आपने कि सारे आपने पचास चाहिश द्पिट आपने विल कर दी और उसमें से कह दो हो जो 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 बोलते जब देखेंगे ना तो इसमें हो गई कि जो seat खाली होगी जो seat खाली होगी उसके according आपको वह seat I will out कर दी जाएगी ठीक है तो फिर्स्ट राउन में हो सकता आपको seat I will out हो जाए तो ऐसा तरीके से हो तक है कि जो भी आपने स्टार्टिंग से लेकर के जो भी आपने choice है हो सकते हैं 25 और को इस तरीगे से चसुम करते हूं तो इस चीज़ का अगर आप करते हो तो अगर द्लिखने हैं कि आपको अपको मत स्टॉँ इसलिए अब ध्यान रखना है कि सबसे आपको रखना है जो आपको प्राइर्शत प्राइटी स्रीन अगर आपके रख जायर तब रख सकते हूं तब कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन अगर आपकी रेंग बहुत अच्छी है यह 10,000,20,30,000 तो आपको ध्यान रखना है कि आपको स्टार्टिंग में ही CAC भर देना है CAC मलो NIT दुरगापूर NIT रायपूर CAC न इस तरीके से आपको कहा है ब्रांच और क सारी ब्रांच आप फिल कर सकते हैं जो भी होगा वह आपको सीट मिल सकती है इस तरीके से रड़ तो यहां चौलेज वाईस चॉज्फिलिंग दूसरी चीज क्या है ब्रांच वाइस च्वीलिंग आप देखो ब्रांच वाइस कैसे करते हैं कि इसमें क्या रहते हैं कि आप college को different करते हो branch आपकी से में रहाती है college different का मतलब क्या है मालो NIT देखो example की तुर समझा तो example के तुर एनाइटी ट्रिची इनाइटी सिल्चार एनाइटी वारंगल एनाइटी सूरतकाल आना इनाइटी जैपूर इस तरीके से क्या है आप अपनी college की क्या किया आपने सकते हो और सब में एक चीज आप common रहोगे branch याने की college साब अलग अलग और branch सब में सेम यह मालो आपको EC तो आपको EC आपने लिया या आपको CSC पसंद आपने CSC लिया या आपको mechanical पसंद आपने mechanical लिया और आपकी रैंक बहुत पचासी आर साथे आर पे आई है या उससे आद आई है तो आप क्या कर सकते हो लास्ट ब्रांच यानि मानलो chemical हो गया या industrial production engineering हो गया वह आप सारी branches को फिल कर सकते हो यानि की college डिफरेंच college आपकी डिफरेंट होगे ब्रांच आपकी सेव होगे इसको कहते है आपको इस तरीक से में आपको बता दिया ठीक है starting आपको क्या करना है अच्छा को है प्राइटी ब्रांच करना है यह बहुत जादा रहता है उसके लावा इसलिए चितने के बन्दे बैटते है इसी फोड़ी सी तफ़ेश्च ब्रांच होती है कि आगर बात करें सब में इसी फोड़ी सी तफ़ेस मानी जाती है ठीक है अगर लेकिन अगर आपको intrest है एलेक्ट्रोंस बागर बंढने में तो आप इसी डफिनेटी लिसकत हो ई-ई- प्राइब आपको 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 आप नियुकंश कर लें सकती है तो आपको फिन्सक्न के ए सब्सक्नराबाइब और वियुकंश के लावर वह की यह और सब्सक्राइब प्रडक्शन ठीक है यह सारी लास्ट बांटेस होते तो यह मैं आपको प्रायोर्टी ओडर बता दी एनाइटी ट्रिपल आइटी आयाइटी जी फ्टी आई के लिए इसका आपको खास ध्यान रखना है अपनी रैंक के साब से आपको ब्रांच और कॉलेज अच्छे से चूज कर लिन है ठीक है अगर तो पस यह कुछ मेरे को आपको सारी इंफर्मेशन देनी थी आयोग आपकी मदद कर पाया हूंगो डॉक्विमेंट में कवर करूंगा कि नेक्स वीडियो में कवर कर लों बाकी अल्मूस्ट में पता दूंगा ठीक ऐसी किसा तर आशकी वीडियो खत थैंकि सो मच और कमेंट सेक्शन में आप अपना डाउट्स पूछ सकते हैं विश्यों लव्यों टेक कर बावा थैंकि सो मच